नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अजय मौर्य और स्वागत है आप लोगों का Ajay sirji YouTube channel पर। साथियों, अंतर्देशीय पत्र कार्ड, साथियों आप लोगों में से बहुत से लोग इसका यूज किए होंगे बचपन में और बहुत से लोग इसके बारे में नहीं जानते होंगे, तो चलिए इसके बारे में कुछ जान लिया जाए। साथियों, यह है अंतर्देशीय पत्र कार्ड जो आप लोग देख रहे हैं। साथियों, इसका प्रयोग पहले जब मोबाइल फ़ोन नहीं हुआ करता था साथियों, तो उस समय एक दूसरे का हाल चाल जानने के लिए इस पे लिखा जाता था। तो यहाँ देख लीजिए, इसका आकार यही होता है। आप इसको यहाँ जान लीजिए कि यहाँ से इसको मोड़ा जाता था, इसको मोड़ दिया जाता था। अब मोड़ने के बाद जब एक बार वहाँ बीच से आप मोड़ते थे तो फिर उसके बाद साथ साथियों इसको किनारे से भी किनारे से भी मोड़ा जाता था। कहाँ से? यहाँ से एक बार मोड़ मोड़ देते थे अंदर की ओर, फिर इस साइड से मोड़ देते थे और फिर उसके बाद इसको मोड़ते थे और इसके दूसरे भाग पे गोंद लगा करके चिपका देते थे। तो साथियों, इसके ये तो बाहरी पृष्ठ आपको दिखाई दे रहा है, इसके अंदर वाले पृष्ठ पर मैसेज लिखा जाता था, अर्थात जो भी हालचाल एक दूसरे को भेजना होता था लिखा जाता था। और लिखने के बाद यहाँ देख लीजिए, यह टिकट लगा है ढाई रुपये का, ढाई रुपये का टिकट लगा हुआ है। तो यह पूरे भारतवर्ष के अंदर कहीं भी भेजा जा सकता था। और यहाँ जो लाइन बनी हुई, यहाँ पता लिखा जाता था जे टू करके, और आप जिनके पास भेजना है, जिनके पास भेजना है उनका आप क्या करते थे, नाम लिख देते थे, विलेज, विलेज पोस्ट आदि आप सब डिटेल यहाँ भर करके यहाँ पिन कोड आप लिख देते थे। फिर उसके बाद यहाँ देखिए प्रेषक का नाम है, प्रेषक का जो नाम है उसको यहाँ लिखा जाता था, प्रेषक का नाम। और आप प्रेषक का जो यहाँ एड्रेस है, एड्रेस भी लिख देते थे और उसका पिन कोड भी यहाँ लिख दिया जाता था। अब इसके दूसरे वाले पृष्ठ पे जो अंदर छिपा हुआ है आप देख रहे हैं, वहाँ अपना हाल चाल लिख करके भेज दिया जाता था साथियों। तो यह अंतर्देशीय पत्रकार था। चलिए इसके बारे में और कुछ जानते हैं। तो यहाँ देख लीजिए, विवरण में है, तकनीकी तौर पर अंतर्देशीय पत्र कार्ड एक निश्चित आकार के कागज़ पर लिखा संदेश होता है जिसे मोड़कर बंद किया जाता है। मूल्य इसका देखिए, यह प्रति कार्ड ढाई रुपये पर उपलब्ध रहता है। वजन इसका क्या है, निजी तौर पर मुद्रित पत्र कार्ड का वजन चार ग्राम से अधिक नहीं होना चाहिए। अन्य जानकारी, इसके भीतर कोई भी कागज़ या सामान रखने की अनुमति नहीं दी जाती है। यहाँ देखिए, अंतर्देशीय पत्र कार्ड अंग्रेजी क्या है, inland letter card, post card से अलग होता है। इसमें संदेश खुले में नहीं लिखा जाता। पोस्ट कार्ड खुला होता था साथियों, उसमें कोई मैसेज आप लिखते थे तो दूसरा कोई पढ़ भी सकता था, इसीलिए वो उससे अच्छा ही इसको माना जाता था क्योंकि वो सस्ता होता था। अब यह ढाई रुपये में है, लेकिन इसमें सुरक्षित मैसेज आप भेज सकते थे। संदेश को पढ़ने के लिए इसके फ्लैप को खोलना पड़ता है।
जबकि पोस्ट कार्ड के मामले में जिसके हाथ में भी पोस्ट कार्ड गुजरे वह संदेश पढ़ सकता है। तकनीकी तौर पर अंतर्देशीय पत्र कार्ड एक निश्चित आकार के कागज़ पर लिखा संदेश हो, होता है जिसे मोड़कर बंद किया जाता है। अंतर्देशीय पत्र कार्ड भारत के अंदर ही प्रेषण के लिए होता है। विदेशों में संदेश भेजने के लिए अधिक लागत का विशेष अंतर्देशीय पत्र कार्ड जिसे एरोग्राम कहा जाता है इस्तेमाल किया जाता था। तो साथियों, आप लोगों में से बहुत से लोग इसका यूज किए होंगे, तो अपना नाम आप लिखिएगा कि आपने यूज किया था कि नहीं। धन्यवाद। तो यहाँ देख लीजिए, विवरण में है, तकनीकी तौर पर अंतर्देशीय पत्र कार्ड एक निश्चित आकार के कागज़ पर लिखा संदेश होता है जिसे मोड़कर बंद किया जाता है। मूल्य इसका देखिए, यह प्रति कार्ड ढाई रुपये पर उपलब्ध रहता है। वजन इसका क्या है, निजी तौर पर मुद्रित पत्र कार्ड का वजन चार ग्राम से अधिक नहीं होना चाहिए। अन्य जानकारी, इसके भीतर कोई भी कागज़ या सामान रखने की अनुमति नहीं दी जाती है। यहाँ देखिए, अंतर्देशीय पत्र कार्ड अंग्रेजी क्या है, inland letter card, post card से अलग होता है। इसमें संदेश खुले में नहीं लिखा जाता। पोस्ट कार्ड खुला होता था साथियों, उसमें कोई मैसेज आप लिखते थे तो दूसरा कोई पढ़ भी सकता था, इसीलिए वो उससे अच्छा इसको माना जाता था, क्योंकि वो सस्ता होता था। अब यह ढाई रुपये में है, लेकिन इसमें सुरक्षित मैसेज आप भेज सकते थे। संदेश को पढ़ने के लिए इसके फ्लैप को खोलना पड़ता है, जबकि पोस्ट कार्ड के मामले में जिसके हाथ में भी पोस्ट कार्ड गुजरे वह संदेश पढ़ सकता है। तकनीकी तौर पर अंतर्देशीय पत्र कार्ड एक निश्चित आकार के कागज़ पर लिखा संदेश हो, होता है जिसे मोड़कर बंद किया जाता है। अंतर्देशीय पत्र कार्ड भारत के अंदर ही प्रेषण के लिए होता है। विदेशों में संदेश भेजने के लिए अधिक लागत का विशेष अंतर्देशीय पत्र कार्ड जिसे एरोग्राम कहा जाता है इस्तेमाल किया जाता था। तो साथियों, आप लोगों में से बहुत से लोग इसका यूज किए होंगे, तो अपना नाम आप लिखिएगा कि आपने यूज किया था कि नहीं। धन्यवाद।